आज 7 फरवरी 2023 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, इस समय तुम्हें निराकारी मत मिल रही है, यानी गीता शास्त्र है निराकारी मत का शास्त्र, साकारी मत का नहीं। यही बात सिद्ध करो कि श्री कृष्ण का भगवान श्री कृष्ण नहीं, साकारी श्री कृष्ण नहीं है, निराकारी परमपिता परमात्मा है, जिसकी हमें इस समय डायरेक्शंस मिल रही है, इंस्ट्रक्शंस मिल रही है। ये हमने प्रूव करना है। प्रश्न है, कौन सी गुह्या बात, डीप बात, बड़ी युक्ति से फर्स्ट क्लास बच्चे ही समझा सकते हैं? क्या कौन, कौन सी बात फर्स्ट क्लास बच्चे समझा सकते हैं? उत्तर है, ये ब्रह्मा ही श्री कृष्ण बनते हैं। ब्रह्मा को प्रजापिता कहेंगे, श्री कृष्ण को नहीं। तो निराकार भगवान ने ब्रह्मा मुख से ब्राह्मण रचे हैं। श्री कृष्ण तो है छोटा बच्चा और गीता का भगवान है निराकार परमात्मा। तो श्री कृष्ण की आत्मा ने पुरुषार्थ करके, एफर्ट्स करके ये प्रारब्ध पाई, ये रिवार्ड मिला उसको। अब ये है बहुत गुहिया बातें जो फर्स्ट क्लास बच्चे ही युक्ति से समझा सकते हैं। फर्स्ट क्लास बच्चे ही युक्ति से समझा सकते हैं। और तो और बाबा ने कहा, 20 नाखून का जोर देकर ये बात सिद्ध करो, तब सर्विस की सफलता होगी। कितना जोर दे के बाबा ने समझाया है कि ये प्रूव कर दिया तो समझ लो आपने सेवा की है। अगर ये प्रूव नहीं कर सके तो आपकी सेवा में सफलता नहीं। सारा खेल ही इसी बात पर है कि श्री कृष्ण गीता का भगवान नहीं है।
गीत चला, कौन आया मेरे मन के द्वारे, पायल की झनकार लिए। आंख न जाने दिल पहचाने, सूरतिया ये कैसी है। कि दिल तो पहचानता है, ये आंखें स्थूल आंखें नहीं पहचानती। ये किसके लिए कहा गया? यही बाबा ने मुरली में सुनाया आज। ओम शांति। बच्चों ने सुना, ये आंख स्थूल आंख नहीं जान सकती। किसको? भगवान को। माना ये आंखें श्री कृष्ण को तो जान सकती है, बाकी भगवान को नहीं जान सकती। यानी आत्मा ही परमात्मा को जान सकती है। जो तीसरा नेत्र परमात्मा ने हमें ज्ञान का दिया है, आत्मा का ज्ञान दिया है, उससे ही हम परमात्मा को जान सकते हैं। यानी आत्मा मानती है कि हमारा परम पिता, परम आत्मा परमात्मा निराकार है, आत्मा निराकार है, हमारा पिता भी निराकार है। तो निराकार होने के कारण इन स्थूल आंखों से ना देखने के कारण इतनी याद ठहरती नहीं। तो ये निराकार बाप निराकारी बच्चों यानी आत्माओं को कहते हैं, तुमको निराकारी मत मिलती है, उस निराकार की डायरेक्शंस मिलती है, इंस्ट्रक्शंस मिलती है। तो गीता शास्त्र है ही निराकारी मत का, साकारी मत का नहीं है। गीता धर्म शास्त्र है ना, जैसे इस्लामियों आदि का भी धर्म शास्त्र है, यानी जो जो इब्राहिम ने उचारा, बुद्ध ने उचारा, क्राइस्ट ने उचारा, अब उन्हों के तो शरीर हैं, चित्र हैं। गीता जो सर्वशास्त्र में शिरोमणि है, सबसे टॉप पर है गीता, उसके लिए मनुष्यों ने श्री कृष्ण का चित्र दिखा दिया, श्री कृष्ण का शरीर दिखा दिया, साकार दिखा दिया। परंतु बाप समझाते हैं ये रॉन्ग है, क्योंकि गीता मैंने उचारी। गीता माना राजयोग, जिसमें राजयोग है, राजयोग मैंने सिखलाया, क्या फायदा हुआ राजयोग से? और स्वर्ग की स्थापना की। तो मैं हूं निराकार परमपिता परमात्मा, तो मैं ही तुम सर्व आत्माओं का बाप, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप हूं। मुझे ही कहा जाता है वृक्षपति। श्री कृष्ण को नहीं कहेंगे वृक्षपति, तो परम पिता परमात्मा ही मनुष्य सृष्टि का बीज रूप और क्रिएटर है। श्री कृष्ण को क्रिएटर ही नहीं कहेंगे, तो वो तो सिर्फ दैवी गुण वाला मनुष्य है और भगवान है एक। श्री कृष्ण को कोई सभी का परमात्मा नहीं कह सकता। कुछ श्री कृष्ण को मानने वाले, कुछ रामपंथी है, कोई फलाने पंथी है। हिंदुस्तान भारत में भी सारे श्री कृष्ण को नहीं मानते। तो बाप कहते हैं मैं पांच हजार वर्ष के बाद यानी कल्प के संगम पर आता हूं, पूरे साइकिल के लास्ट के संगम पर आता हूं। मैं सारे सृष्टि का बाप हूं, मुझे ही कहते हैं गॉड फादर। श्री कृष्ण का नाम देने से परम पिता परमात्मा को जान ही नहीं सकते। यही तो बड़ी भारी भूल कर दी है, क्योंकि गीता द्वारा आदि सनातन देवी देवता धर्म मैंने ही स्थापन किया है। मुझे शिव व रुद्र भगवान कहा जाता है और कोई भी सूक्ष्म देवता को व कोई भी मनुष्य को भगवान कहा ही नहीं जाता। लक्ष्मी नारायण आदि कोई को भी परमात्मा नहीं कहा जाता। तो कहा जाता, कहा ही जाता है गॉड इज वन, परमात्मा एक है। भगवानुवाच भी है, भगवान ने बोला भी है, वचन भी उचारे हैं, तो जरूर भगवान आया होगा और आकर के राजयोग सिखाया है। तो बाप कहते हैं कल्प पहले भी मैंने तुम बच्चों को कहा था, श्री कृष्ण कभी भी बच्चे बच्चे कह ही नहीं सकता, खुद बच्चा दूसरों को बच्चा कैसे कहे? तो परम पिता परमात्मा ही सभी को बच्चे कहते हैं। बाबा कहते कल पहले भी मैंने तुम बच्चों को कहा था कि देही अभिमानी बनो, सोल कॉन्शियस बनो और मुझ निराकार को अपना बाप भगवान समझो। जब तक हमारी सोल कॉन्शियस स्टेज नहीं होगी, आत्मिक स्मृति नहीं रहेगी, उस बाबा को समझ ही नहीं सकते, उस बाबा से प्यार हो ही नहीं सकता। तो पहली कंडीशन है अपने को आत्मा समझना। अपने को हम देह समझते हैं तो देहधारी ही याद आएंगे, देहधारियों से ही प्रीत बनी रहेगी। अब साकारी बाप प्रजापिता ब्रह्मा हो ही नहीं सकता, है ना? साकारी बाप हो सकता है? प्रजापिता ब्रह्मा साकारी बाप प्रजापिता ब्रह्मा ठहरा। कौन? ब्रह्मा बाबा साकारी बाप है ना, वो तो प्रजापिता यानी पूरी मनुष्य सृष्टि का बच्चा ठहरा। क्यों? कौन सा बाप? ब्रह्मा। तो ब्रह्मा द्वारा ही भगवान ने ब्राह्मण ब्राह्मणियां रचे, बीके रचे। तो श्री कृष्ण प्रजापिता नहीं है। तो भगवान कहते हैं मैं ब्रह्मा मुख द्वारा ब्राह्मण ब्राह्मणियां रचता हूं। ये ब्रह्मा ही श्री कृष्ण बनता है। ये तो कितनी डीप बात है, कितनी गुहिया बात है। क्या कि ये ब्रह्मा ही अगले जन्म में श्री कृष्ण बनता है। ये समझाने में बड़ी युक्ति चाहिए, तो फर्स्ट क्लास बच्चे ही समझा सकेंगी। बाबा ने बनारस में डॉक्टर गुप्ता होते थे, उनको कहा था तुम सेवा करो, क्योंकि बनारस में विद्युत मंडली है ना, वहाँ पर जितने भी महामंडलेश्वर निकलते हैं ना, श्री श्री 108, 1008, वहाँ पर पेपर दे के वहाँ से डिग्री मिलती है वाली। तो वहाँ पर गुप्ता जी थे, वकील थे, उनको कहा था कि आप करो, समझाओ सबको। तो बाप कहते हैं बहुत अच्छा बच्चा वह बच्ची हो जो सिद्ध करे कि गीता का भगवान निराकार परमात्मा है। जिसने गीता रची उसने ही बच्चों को राजयोग सिखाया और राजयोग सिखा करके स्वर्ग रचा।
जरूर ऊंचे ते ऊंचा बाप ही राजयोग सिखाएगा। तो श्री कृष्ण ने तो प्रारब्ध पाई, रिवार्ड पाया। तो प्रारब्ध देने वाला है परम पिता परमात्मा। तो श्री कृष्ण है उनका बच्चा। तो श्री कृष्ण की आत्मा ने पुरुषार्थ किया और प्रारब्ध पाई। श्री कृष्ण की आत्मा में ब्रह्मा बाबा ने पुरुषार्थ किया और रिवार्ड मिला। तो पुरुषार्थ कराने वाले को उड़ाकर पुरुषार्थ करके प्रारब्ध पाने वाले का नाम रखकर क्या किया? गीता को ही खंडित कर दिया। अब सर्विस को बढ़ाने के लिए बच्चों को <coughs> 20 नाखून का जोर देना चाहिए, पूरा जोर लगा दो कि गीता किसने उचारी, गीता द्वारा कौन सा धर्म किसने स्थापन किया। इस ही बात से तुम अच्छी रीति जीत पहन सकते हो। तो परम पिता परमात्मा द्वारा स्वर्ग के मालिक बनते हैं, ना कि श्री कृष्ण द्वारा। तो इसी बात पर मेहनत करनी है, क्योंकि अब अब सभी शास्त्र जितने भी बने हैं कहाँ से बने? सब गीता से बने हैं। सबने गीता से ही नकल मारी है, है ना? सब हैं गीता के बच्चे। तो बच्चों से कभी वर्षा मिल ही नहीं सकता। वर्षा तो जरूर बाप ही देंगे। अब काका, चाचा, मामा, गुरु आदि कोई से भी वर्षा नहीं मिलता। <clears throat> तो बेहद के बाप से ही बेहद का वर्षा मिलता है। तो ये लिखत, ये लिखत ऐसी साफ करके लिखनी है कि समझ जाएं कि बरोबर गीता तो खंडन की है, यानी गीता को डिफेम किया है, इसीलिए भारत कंगाल बन गया है, कौड़ी तुल्य बन गया है। ऐसी लिखत लिखो तो भारत को स्वर्ग बनाने वाला कौन है? स्वर्ग कहाँ है? कलयुग के बाद सतयुग होगा तो उनकी स्थापना जरूर संगम पर होनी चाहिए।
तो शिव भगवानुवाच, शिव भगवान के वचन क्या है? मैं कल्प कल्प संगम पर पावन दुनिया बनाने आता हूं। तो ऐसे सिद्ध करो जो समझें कि शिव परमात्मा ही सबको <clears throat> दुखों से लिबरेट करते हैं, ना कि श्री कृष्ण। तो गीता के भगवान को जो समझ जाएंगे वही आकर फूल चढ़ाएंगे, सभी नहीं चढ़ाएंगे। जो समझ गए वो फूल बनकर बलि चढ़ जाएंगे। फूल बनकर मीन्स प्योर बनेंगे, पवित्र बनेंगे और बाबा पे बलि चढ़ जाएंगे, बाबा पे सरेंडर हो जाएंगे, समर्पित हो जाएंगे। अब बाबा को कोई फूल देते हैं तो बाबा कहते हैं मुझे ऐसे फूल यानी बच्चे चाहिए। उस फूल से क्या करना, मुझे फूल जैसे प्योर बनने वाले बच्चे चाहिए। कांटे मेरे पर बलि चढ़े, जो विकारी हैं वही मेरे पर बलि चढ़े, तो मैं उन्हीं को फूल बनाऊं। जो विकारी हैं वही सरेंडर होने चाहिए, उन्हीं को तो मैं फूल बनाऊं। और बड़ी बात, किसको फूल बनाएंगे बाबा? बबूल नाथ भी मेरा नाम है, तो बबूल के कांटे को फूल बनाने वाला मुझे ही कहते हैं। बबूल में सबसे बड़ा कांटा बहुत है बबूल का, तीखा कांटा, यानी सबसे जो विकारी है, तमो प्रधान है, उन्हीं को मैं फूल बनाता हूं। तमो प्रधान को सतो प्रधान बनाता हूं। ऐसे ऐसे मुझे चाहिए बिल्कुल तमो प्रधान है। अब श्री कृष्ण तो स्वयं फूल है, तो वो है गार्डन ऑफ अल्लाह और ये है devil forest. Shri Krishna garden of Allah, भगवान ने जो स्वर्ग बनाया उसका रच-, उसमें है, और बाकी तो है कलयुग में विकारी। इन्हीं को फिर डीटी गार्डन बाप बनाता है, बनाता है। यानी तुम ही नई दुनिया के मालिक बनते हो। लक्ष्मी नारायण की डीटी डायनेस्टी कही गई है, तो ब्राह्मण कुल की डायनेस्टी नहीं कहेंगे, ब्राह्मण कुल की डायनेस्टी नहीं कहेंगे तो ब्राह्मण कुल कुल है, ब्राह्मण कुल है, एक परिवार है। तो परम पिता परमात्मा ने ब्रह्मा द्वारा प्रजा रची, मनुष्य सृष्टि रची, इसीलिए इनको कहा जाता है प्रजापिता ब्रह्मा, मनुष्य सृष्टि का पिता ब्रह्मा। शिव बाबा को वह श्री कृष्ण को प्रजापिता नहीं कहेंगे। ये तो कृष्ण पर कलंक लगाए हैं। क्या कलंक लगा दिए? कि सोलह हजार एक सौ आठ रानियां थी। ये तो प्रजापिता ब्रह्मा ने इतने बच्चे और बच्चियां पैदा की हैं। सोलह हजार बच्चे थे जिनको ज्ञान दिया और शास्त्रों में दिया श्री कृष्ण की सोलह हजार एक सौ आठ रानियां थी। अब ज्ञान का सागर है ही एक परम पिता परमात्मा। अब परमात्मा बाप है तो पाप का दंड धर्मराज देते हैं। अब प्रेसिडेंट को भी बड़े से बड़ा जज कसम देंगे, जज जिनको अपॉइंटमेंट करते देते कसम उठाते हैं। <clears throat> और राजा से कभी कसम नहीं उठवाया जाता। क्यों? क्योंकि उन्हें राजा बनाता है भगवान। कितनी डीप बात है नहीं? वो राजाएं हैं अल्पकाल के लिए, यहां तो बाप इक्कीस जन्मों के लिए राज्य और भाग्य देते हैं। तो वहां कसम उठाने की तो बात ही, जब भगवान ही दे रहे हैं तो कसम क्या उठवानी है। <clears throat> तो ये <clears throat> तो ये मनुष्य सृष्टि रूपी, मनुष्य सृष्टि रूपी वृक्ष है, कोई जंगली वृक्ष नहीं है। तो परम पिता परमात्मा को कहा जाता है वृक्षपति। और श्री कृष्ण इस वृक्ष का राज नहीं बता सकते, तो वृक्षपति ही समझा सकते हैं। नर से नारायण तो बाप ही बनाएंगे, ना कि श्री कृष्ण। अब मुख्य धर्मशास्त्र है कितने हैं? चार हैं, बाकी बाकी सब है दंत कथाएं। चलो फेल कर दिया बाकी शास्त्र बाबा ने।
<clears throat> सब कहानियां डाली हुई, सब ऐसी जिसने जो कह दिया बना दिया शास्त्र। तो पहला पहला धर्म कौन सा स्थापन हुआ और किसके द्वारा? स्वर्ग में था देवी देवता, स्वर्ग में था देवी देवता धर्म, तो जरूर वो बाप ही रचेगा। तो बाप पुरानी दुनिया से लिबरेट करते हैं। क्यों? क्योंकि पुरानी दुनिया में दुख बहुत है, त्राही त्राही करते ही रहते हैं। तो बाप से स्वर्ग का वर्षा लेना है, लेना है तो अभी लो, तो अभी लो। साधारण आदमी कोई वर्षा दे ही नहीं सकता, ना ले सकता है ना जी। बच्चों को सर्व प्राप्ति कराने वाला है ही बाप। तो बेहद का बाप ही स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। तो ऐसी ऐसी टेम्पटेशन देनी है, खिंचाव देनी है ताकि लोग खींचे जाएं, आकर्षित हों। जैसे शिकारी लोग कोई से शिकार कराते हैं तो सारी तैयारी करके शिकार सामने लाकर सिर्फ उनसे शिकार कराते हैं ना। यहां शिकार कराना है माताओं से, ऐसी ऐसी माताओं से। तो बाप कहते हैं शिकार माताओं के आगे ले आना। माताएं क्या शिकार करेंगी? भाइयों को बोलो तुम शिकार आगे ले आना। अब माताएं तो बहुत हैं, <clears throat> नाम एक का बाला हो जाता है। तो तुम हो शक्ति सेना। कौन हो? शिव शक्ति की सेनाएं। शक्ति डायनेस्टी नहीं कहेंगे, शक्ति सेना की मुख्य है। कौन है मुख्य? जगदम्बा, काली, सरस्वती। बाकी चंडिका आदि आदि उल्टे नाम भी बहुत रख दिए हैं। तो तुम बच्चों को ऐसी बातों पर क्लियर करना है कि ऊंचे ते ऊंचा भगवान, फिर ब्रह्मा विष्णु शंकर। तो प्रजापिता ब्रह्मा की बेटी है सरस्वती, उनको कहते हैं गॉडेज ऑफ नॉलेज। तो जरूर उनके बच्चों को भी गॉडेज ऑफ नॉलेज ही कहेंगे, एक को तो नहीं कहेंगे, सब बच्चों को ही कहेंगे गॉडेज ऑफ नॉलेज। <clears throat> बाकी बाबा ने क्लियर किया, अंत में विजय तो तुम्हारी होने ही वाली है।
कोई कोई गीता से वेदों का मान ज्यादा रखते हैं, तो भी गीता का प्रचार ही ज्यादा है। बाप कहते हैं मैं आता ही हूं संगम पर। तो श्री कृष्ण का चित्र है ही सतयुग का। फिर <clears throat> फिर चौरासी जन्मों में रूप बदलता जाता है, हर बारी शरीर उसका बदलता जाता है। <clears throat> ज्ञानी तू आत्मा तब बन सकते हैं। ज्ञानी तो आत्मा मीन्स ज्ञान स्वरूप आत्मा, ज्ञान के काबिल आत्मा, एनलाइटेंड सोल तब बन सकते हैं जब परम पिता परमात्मा आकर आत्मा का ज्ञान देवे। तो परम पिता परमात्मा है ज्ञान का सागर, उन द्वारा तुम बनते हो ज्ञानी तू आत्मा, नॉलेजेबल द कंप्लीट सोल्स। बाकी सब हैं भगत तू आत्मा। बाप कहते हैं मुझे ज्ञानी तू आत्मा प्रिय लगते हैं, जो नॉलेजेबल सोल्स हैं वही मुझे प्रिय लगते हैं। तो महिमा सारी है गीता की। तो ध्यानी से ज्ञानी श्रेष्ठ है। जो ध्यान में जाते हैं, सोचते हैं ट्रांस में जाएं, बाबा ने कहा वो मुझे अच्छे नहीं लगते, मुझे ज़्यादा अच्छे कौन है? जो ज्ञानी है। ध्यान कहा जाता है ट्रांस को। ये तो बाप से योग लगाना है, ध्यान में जाने से कोई भी फायदा नहीं है। तो बाप कहते हैं मैंने ही राजयोग सिखाया था श्री कृष्ण को, ये प्रारब्ध मैंने ही दी थी। जरूर पिछले जन्म में पुरुषार्थ किया होगा। तो सारी सूर्यवंशी राजधानी ने मेरे द्वारा ही प्रारब्ध पाई है। तो दिलवाड़ा मंदिर का कॉन्ट्रास्ट भी ऐसे लिखो जो पढ़ने से ही, जो पढ़ने से ही मनुष्यों को झट तीर लग जाए। ये सच्ची तो यही तो यादगार है। फिर फार्म भी भराना है कि बेहद का बाप ज्ञान का सागर है और बहुत मीठा है। क्यों मीठा है? हमको राज <clears throat> योग सिखलाता है। तो उस सतगुरु बिगर है घोर अंधियारा।
तो ऐसे बाप की महिमा करने से बुद्धि में लव आएगा, क्योंकि उसके बगैर ही है घोर अंधियारा। तो बाप सम्मुख आकर जन्म दे तभी तो लव होगा ना। तो तुमको जन्म दिया है तभी तो बाप से लव हुआ है। तो बाप कहने से ही लव क्यों हो गया? बाप कहने से ही स्वर्ग याद आता है, प्राप्तियां याद आती हैं। तो बाबा है, बाबा स्वर्ग की स्थापना करते हैं और हम उनसे वर्षा स्वर्ग का ले रहे हैं। अब तुम इस बात पे विश्वास करो या ना करो, बेहद का बाप तो सभी का बाप है, उनसे जरूर स्वर्ग का वर्षा मिलेगा ही, क्योंकि बाप है ही नई दुनिया का रचयिता, तो जरूर नई दुनिया का ही वर्षा देगा। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो धारणा के लिए मुख्य सार है, बाप का प्रिय बनने के लिए कैसे बनेंगे बाबा का प्रिय? बुद्धि में ज्ञान को धारण कर ज्ञानी तू आत्मा बनना है। जितना बुद्धि में ज्ञान होगा बाबा का, अपने आप लव बनेगा। तो बाप से लव बन गया, फिर बाबा से योग लगाना है और ध्यान की आश नहीं रखनी है कि बाबा हमारी डोर खींचे, हमें डिवीजन कराए, उसकी आश नहीं रखनी। ज्ञान से विजन बनाओ। दूसरा, माताओं को आगे रख उनका नाम बढ़ाना है। अथॉरिटी से गीता के भगवान को सिद्ध करना है। उसमें 20 नाखून के जोर से सर्विस को बढ़ाना है।
वरदान, इस श्रेष्ठ जीवन की स्मृति द्वारा विशाल स्टेज पर विशेष पार्ट बजाने वाले हीरो पार्टधारी भव। कौन है हम? हीरो पार्टधारी। कैसे बनेंगे हीरो पार्टधारी? इतनी बड़ी स्टेज है, बेहद की स्टेज पर जब हम स्पेशल पार्ट बजाएंगे तभी तो हीरो कहेंगे ना, हीरो में स्पेशल। तो कैसे बजाना है? <clears throat> इस <clears throat> श्रेष्ठ जीवन की स्मृति द्वारा कितना श्रेष्ठ जीवन बाबा ने बना दिया, क्या क्या प्राप्तियां बाबा ने इस जीवन में करा दी। जब ये स्मृतियां रहेंगी, कैसे बाबा ने ज्ञान दिया, कैसे बाबा ने पवित्रता बना, पवित्र बना दिया, कैसे बाबा प्रेम देता है, है ना, कैसे बाबा शांति देता है। जब ये सारी हमारे श्रेष्ठ जीवन की स्मृतियां रहेंगी, ये हमारे अंदर स्मृति आ गई सारी, अब हमने पूरे वर्ल्ड की स्टेज पर स्पेशल पार्ट बजाना है, तभी तो कहेंगे हीरो पार्टधारी। तो आज हमने हीरो पार्टधारी का प्ले करना है रोल। अब ब्रह्मा बाप ने आप बच्चों को दिव्य जन्म देते ही पवित्र भव योगी भव का वरदान दिया। बच्चे बन गए, बच्चे पवित्र बन जाओ, फिर योगी बनो। जन्मते ही बड़ी माँ के रूप में, ब्रह्मा बाबा बड़ी माँ के रूप में पवित्रता के प्यार से पालना की। कैसे पवित्रता के प्यार से पालना की, सदा खुशियों के झूले में झुलाया, है ना। बाबा ने, ब्रह्मा बाबा ने कितना प्यार किया ब्रह्मा माँ बन करके, सदा खुशियों के झूले में झुलाया। <clears throat> सर्व गुणों के मूर्ति, ज्ञान मूर्त, सुख शांति स्वरूप बनने की हर रोज लोरी दी। आप सर्वगुण संपन्न हो, गुणों की मूर्ति हो, है ना, सुख शांति का प्रैक्टिकल स्वरूप हो। ऐसे ऐसे बाबा ने हर रोज हमारे को स्मृति दिलाई, लोरी दी। ऐसे ऐसे मात पिता के श्रेष्ठ बच्चे कौन है हम? ब्रह्मा के कुमार और कुमारियां हैं। तो इस जीवन के महत्व को कैसे बाबा के बने, कैसे प्यार प्यार से बाबा ने एक एक गुणों हमारे में डाले, विशेषताएं भरी। तो इस जीवन के महत्व को स्मृति में रख विश्व की विशाल स्टेज पर विशेष पार्ट यानी हीरो पार्ट बजाओ। ठीक है, आज से लगना चाहिए ये विश्व के हीरो बनने वाले हैं, तो हमारा अभी से हीरो पार्ट होना चाहिए। ठीक है, स्पेशल पार्ट बजाना, लोगों को लगे कि ये है ब्रह्मा के कुमार और कुमारियां।
उसके लिए करना क्या है? स्लोगन में बाबा ने बताया, बिंदु शब्द के महत्व को जान, बिंदु बन, बिंदु बाप को याद करना ही योगी बनना है। बिंदु कहने को बिंदु है, है गुणों में सिंधु के समान। उसको याद करना है, उसको याद करने से जो उसमें है वो धीरे धीरे हमारे में भी आना शुरू हो जाता है। सिर्फ याद करना है, अपने आप उसको याद करते करते हमारे जीवन में सब कुछ आ जाएगा। ठीक है, इसे कहते हैं योगी बनना। ओम शांति। हाँ जल्दी आ जाओ भैया। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य। पहले पहले ये जानना जरूरी है कि अपना असली लक्ष्य क्या है। मम्मा कितने प्यार से समझाते थे, नहीं? हमारा को जानना क्या है कि हमारा असली लक्ष्य क्या है, वो भी अच्छी तरह से बुद्धि में धारण करना है, तभी तो पूर्ण रीति से उस लक्ष्य में उपस्थित हो सकेंगे। पता तो होना हमने करना क्या है। तो अप, अपना असली लक्ष्य है, लक्ष्य क्या है? मैं आत्मा उस परमात्मा की संतान हूं और असल में कर्मातीत हूं, परफेक्ट हूं। फिर अपने आप को भूलने से, मैं भूल गया कि मैं कर्मातीत हूं, परफेक्ट हूं, भूलने से कर्म बंधन में आ गई। अब फिर से वही याद आने से, इस ईश्वरीय योग में रहने से अपने किए हुए विक्रम विनाश कर रहे हैं। तो अपना लक्ष्य हुआ, क्या लक्ष्य हुआ? मैं आत्मा परमात्मा की संतान हूं। यही हम भूल जाते हैं। शरीर के पिता को ये पिता समझ लेते हैं, वो तो हर जन्मों का अलग अलग है। असली तो मैं परमात्मा की संतान हूं ना, ये याद रखना, ये स्मृति में रखना, यही हमारा लक्ष्य है। बाकी कोई अपने को हमसो देवता समझ उस लक्ष्य में स्थित रहेंगे तो फिर जो परमात्मा की शक्ति है वो मिल नहीं सकेगी। अपने को देवता समझ के अभी चलोगे फिर बाबा की शक्तियां नहीं मिलेगी, फिर ना और ना फिर तुम्हारे विक्रम विनाश होंगे। तो अब ये तो अपने को फुल ज्ञान है कि मैं आत्मा परमात्मा की संतान कर्मातीत होकर भविष्य में जाकर जीवन मुक्ति देवी, जीवन मुक्त देवी देवता पद पाएंगे। बाबा में क्या दिला रहा है? जीवन मुक्त, बंधन मुक्त, देवता पद पाएंगे। तो इस लक्ष्य में रहने से वो ताकत मिल जाती है। अब ये जो मनुष्य चाहते हैं हमको सुख शांति पवित्रता चाहिए, वो भी जब पूर्ण योग होगा, छोटा मोटा योग नहीं, कंप्लीट योग होगा, तभी तो प्राप्ति होगी। मिलेगा सब कुछ योग से ही, और कोई दूसरा तरीका नहीं है, पर वो भी कंप्लीट योग, जैसे बाबा ने पूरा सर्कल समझाया हुआ ऐसे। बाकी देवता पद तो अपनी भविष्य प्रारब्ध है, अपना पुरुषार्थ अलग है और अपनी प्रारब्ध भी अलग है, तो ये लक्ष्य भी अलग है। अपने को इस लक्ष्य में नहीं रखना है कि मैं पवित्र आत्मा आखिरीन परमात्मा बन जाऊंगी, नहीं, परंतु हमको परमात्मा के साथ योग लगाए पवित्र आत्मा बनना है। बाकी आत्मा कोई परमात्मा नहीं बनना है, आत्मा को कोई परमात्मा नहीं बनना है। आत्मा तो बच्चा है, वो तो बाप है, वो कैसे बन सकते हैं? दूसरी बात, इस अविनाशी ईश्वरीय ज्ञान पर अनेक नाम रखे गए हैं, धरे गए हैं। कोई इस ज्ञान को अमृत भी कहते हैं, कोई इस ज्ञान को अंजन भी कहते हैं। जैसे गुरु नानक ने कहा ज्ञान अंजन सतगुरु दिया, कोई ने फिर ज्ञान वर्षा भी कहा। क्यों? क्योंकि इस ज्ञान से ही सारी सृष्टि सबज यानी हरी भरी बन जाती है। तो जो भी तमो प्रधान मनुष्य हैं वो सतोगुणी मनुष्य बनी जाते हैं और ज्ञान अंजन से अंधियारा मिट जाता है। तो इस ही ज्ञान को फिर अमृत भी कहते हैं, जिससे जो मनुष्य पांच विकारों की अग्नि में जल रहे हैं उससे ठंडे हो जाते हैं।
देखो देखो गीता में परमात्मा साफ कहता है, कामेशु क्रोधेशु, काम विकार महाशत्रु है और क्रोध विकार महाशत्रु गीता में लिखा हुआ है। उसमें भी पहला मुख्य है काम विकार, जो ही पांच विकारों में मुख्य बीज है काम विकार। तो बीज होने से फिर क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आदि झाड़ पैदा होता है। काम विकार की पूर्ति नहीं होगी फिर गुस्सा भी आएगा, है ना, सब कुछ प्रॉब्लमें आएंगी। उससे मनुष्यों की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। काम विकार बुद्धि को भी भ्रष्ट करता, बाकी विकार जब सारे आएंगे फिर तो पूरी बुद्धि भ्रष्ट होगी। अब उस ही बुद्धि में ज्ञान की धारणा होती है। जब ज्ञान की धारणा पूर्ण कंप्लीट बुद्धि में हो जाती है तब ही विकारों का बीज खत्म हो जाता है, है ना। जब काम विकार को जीतने के लिए क्या चाहिए? ज्ञान चिता पर बैठो। बाबा ने कहा काम चिता से अब ज्ञान चिता पर बैठो। जितनी ज्ञान चिता पे बैठेंगे यानी ज्ञान भरपूर होता जाएगा, काम विकार खुद ही खत्म होता जाएगा। बाकी सन्यासी तो समझते हैं विकारों को वश करना बड़ी कठिन बात है। अब ये ज्ञान तो सन्यासियों में है ही नहीं, तो ऐसी शिक्षा देवें कैसे? सिर्फ ऐसे ही कह देते हैं कि मर्यादा में रहो, परंतु असल मर्यादा कौन सी थी? वो मर्यादा मर्यादा तो आजकल टूटी गई है। कहाँ वो सतयुगी त्रेतायुगी देवी देवताओं की मर्यादा? क्या मर्यादा थी? जो गृहस्थ में रहकर कैसे निर्विकारी प्रवृत्ति में रहते थे, वो तो मर्यादा है ना। गृहस्थ में रहकर कोई विकार नहीं, और फिर भी परिवारों में रह रहे हैं। अब वो सच्ची मर्यादा कहाँ है? आजकल तो उल्टी विकारी मर्यादाएं पालन कर रहे हैं, नहीं, उल्टी विकारी मर्यादाएं को इनको ही पालना कर रहे हैं। एक दूसरे को ऐसे ही सिखाते हैं कि मर्यादा में चलो। मनुष्य का पहला क्या फर्ज है वो तो कोई जानता ही नहीं, बस इतना ही प्रचार करते हैं कि मर्यादा में रहो, मगर इतना भी नहीं जानते कि मनुष्य की पहली मर्यादा कौन सी है।
मनुष्य की पहली मर्यादा है निर्विकारी बनना, कोई भी विकार ना हो, सबसे पहली मर्यादा तो यही है। मर्यादा पुरुषोत्तम तभी तो कहा गया। अगर कोई से ऐसा पूछा जाए तुम इस मर्यादा में रहते हो, तो क्या कहेंगे? तो कह देते हैं आजकल इस कलयुगी सृष्टि में निर्विकारी होने की हिम्मत ही नहीं है। अब मुख से कहना कि मर्यादा में रहो और निर्विकारी बनो, मर्यादा में रहना मीन्स निर्विकारी बनो, इससे तो कोई निर्विकारी बन ही नहीं सकता, खाली कहने से तो कुछ नहीं होगा। तो निर्विकारी बनने के लिए पहले इस ज्ञान तलवार से इन पांच विकारों के बीज को खत्म करना, तब ही विक्रम भस्म हो सकेगा। अच्छा, ओम शांति।